हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और सबसे पहले तो प्यारे भाइयों, मैं आप लोगों से सबसे कहना चाहूँगा कि कल जैसे कि रिजल्ट खुला और सभी बच्चों ने मुझे एसएमएस किया, लगभग लगभग 90 परसेंट लोगों को मतलब मैंने रिप्लाई दिया, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे छूट गए होंगे जिनको रिप्लाई नहीं दे पाया। तो स्वाभाविक है यार, कोई भी यदि क्वेश्चन करता है उसका रिप्लाई नहीं मिलता है तो उन बच्चों को गुस्सा भी आती है। तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं प्यारे भाइयों, मुझे माफ़ करना, क्योंकि प्यारे भाई आपको पता है कि ऑफलाइन क्लासेस, वीडियोज बनाना सब थोड़ा व्यस्तता तो रहता ही है, और एक साथ 400-500 मैसेज आ जाना है ना, मैं उतना चैट नहीं कर सकता, समझ रहे, इसलिए मैं आप लोगों से क्षमा प्रार्थी हूं जिनका मैं जवाब नहीं दे पाया हूं। लगभग 90 परसेंट तो मैं जवाब दे ही दिया हूं, ठीक है, मतलब जब 90 परसेंट लोगों का मैंने जवाब दिया, लेकिन कुछ बच्चे रह गए, उसके लिए क्षमा प्रार्थी। अब बात करते हैं मेन टॉपिक पर, जो आज वीडियो लेकर आए हुए हैं प्यारे भाइयों, कि बहुत सारे बच्चों का सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही है कि सर हमें पेपर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, हमारे पेपर देने से हमें क्या प्रॉफिट होगा या क्या हमें लॉस होगा, उस पर पूरा एनालिसिस मैं यहां पर किया प्यारे भाइयों, और आपके लिए वीडियो बनाया। सबसे पहली बात यह है कि जो बच्चे यदि 75 प्लस परसेंटेज पे हैं, मतलब जिनका 75 परसेंट प्लस है, उनको तो बिल्कुल पेपर देना ही नहीं चाहिए। इसके कई सारे रीजन मैं आपको बताऊंगा। तो जो 75 प्लस परसेंटेज में है वो बच्चे किसी भी तरीके से पेपर देने को ना सोचें। अब हाँ, ऐसे कुछ हैं बिल्कुल 100 परसेंट आपकी तैयारी है कि नहीं नहीं मुझे 90 परसेंट तो लाना ही है, तो फिर आप दीजिए। मैं ये भी नहीं कहता हूं कि आप पूर्ण रूप से ना दें, इसके कई सारे कारण हैं, समझिए। जिस बच्चे ने 95 परसेंट लाया, 94 परसेंट लाया, वो तो पेपर देगा नहीं और उसका रिजल्ट डाउन होगा नहीं। आपका रिजल्ट डाउन है, इसका मतलब यह कि आपके पास प्रैक्टिकल का नंबर डेफिनेट रूप से कम है, आपके पास प्रैक्टिकल का डेफिनेट रूप से नंबर कम है, आप थ्योरी के लिए खींचना चाहेंगे, थ्योरी में नंबर लाना चाहेंगे। थ्योरी में कितना करेंगे प्यारे भाइयों, 70 नंबर का थ्योरी होगा तो मैं गारंटेड कहता हूं कि एक महीने में 50 नंबर भी मुश्किल पड़ जाएगा। इसके पीछे भी बहुत बड़ा कारण है। लगातार आप तीन महीने से किसी चीज को ना पढ़ो प्यारे भाइयों, वो पूरा का पूरा नया हो जाता है, थोड़ा बहुत बेस तैयार होगा, बाकी आपको वही थ्योरी वही व्यंजक पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। मैथमेटिक्स की यदि बात करें तो पूरा मैथमेटिक्स एक मही-, एक महीने में पूरा आप रिवीजन नहीं कर पाओगे, तो मुश्किल से वही जो थ्योरी में 70 नंबर में 50 नंबर लाओगे, और 50 नंबर प्यारे भाइयों वही आपका 20 नंबर प्रैक्टिकल, कुल मिलाकर वही 70-75 के आसपास। तो मेरे कहने का मतलब ये कि जो 75 प्लस है तो उनको पेपर देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक चीज और यहां पर अमल करें, कि जो बच्चे परसेंटेज कम लाए हैं उनको कॉलेज में थोड़ा सा दिक्कत होगी, क्योंकि अच्छे परसेंटेज वाले पहले सेलेक्ट हो जाएंगे। अब जिनका 75 80 के आसपास है तो उन बच्चों को प्यारे भाइयों मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपका यदि सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है तो आपके पेपर देने के बाद भी आपका सिलेक्शन मुश्किल हो जाएगा। कारण यह है कि 90 प्लस वालों को तो ढेर भरमार पड़ा हुआ है। रिजल्ट 90 प्लस वाले तो इतने ज्यादा बच्चे हो गए कि हर वर्ष जहां कट ऑफ प्यारे भाइयों 85 तक गिरता था, इस वर्ष जो है आपका 90 तक ही कट ऑफ रहेगा। और ऐसे में जो 75 वाला बंदा है वो अब जो वंचित रह जाएगा पेपर देने के बाद, यदि उसका 80% भी आ रहा है तो पर भी वंचित रह जाएगा। लेकिन मैं उन बच्चों को सजेशन देना चाहता हूं जिसका वाकई में 55% है, 65% है, 60% है, 66% है, ऐसे मतलब 70 से कम है, 70% से कम है, उन बच्चों को मैं कहना चाहूंगा कि आप एग्जाम दें, लेकिन अपने आप पर पूर्ण रूप से भरोसा रखकर एग्जाम दें कि हाँ हम एग्जाम क्रैक कर लेंगे, एग्जाम में अच्छे नंबर ले आएंगे। अन्यथा आपको भी एग्जाम देने की जरूरत नहीं है प्यारे भाइयों। तीन महीने में यदि आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है और आप सोच रहे हैं कि एक महीना में हम अच्छा कर पाएंगे, तो आपको एग्जाम बिल्कुल नहीं देना चाहिए। ये मेरा सजेशन है। और जिस बंदे ने तीन महीने लगातार पढ़ते आया है और उसका सेवेंटी के आसपास है तो वो बिल्कुल एग्जाम दे और एग्जाम दे। लेकिन प्यारे भाइयों अभी भी आपके पास जो भी एक से डेढ़ महीने बचेंगे, एक महीना तो है ही, अब जुलाई बीत गया, अगस्त बचा, सितंबर में आपका क्या है, एग्जाम है। तो एक महीने में उस बंदे को कम से कम दस घंटे मेहनत करना पड़ेगा, तब वो जाकर के सेवेंटी प्लस परसेंट ला पाएगा। दस घंटे इसका कारण है। कुछ बोलेंगे सर हम तो दो घंटे पढ़ते आए जिंदगी भर, हम दो घंटे में ही सब कुछ कर लेते हैं। मैं मानता हूं आपके पास काफी टाइम रहता है तो दो घंटे में आप सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन अब यहां पर वो टाइम नहीं रहेगा। आपके पास मुख्य रूप से टाइम बचेगा प्यारे भाइयों एक महीने का, और एक महीने में आपको पांच विषय कवर करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि आप जो पेपर देंगे वही रिजल्ट मान्य होगा। आप सोचोगे कि टेंथ में, टेंथ बेस पे मेरा 72 परसेंटेज था, अब मैंने आया भैया 70 परसेंट आया, दो अंक पीछे, तो कोई बात नहीं, वो वाला रिजल्ट मान्य हो जाएगा। ऐसा नहीं है। तो आपका वही रिजल्ट मान्य होगा प्यारे भाइयों जो आप एग्जाम देंगे। आज बहुत सारे कमेंट आए कि सर बताइए हमको करना क्या चाहिए, कि वाकई में हमको एग्जाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो और बहुत सारे बच्चे तो 82, 84, 83, 85, 77, 78 ऐसे बंदे भी सर हमको एग्जाम देना चाहिए कि नहीं। तो मैं कहता हूं प्यारे भाइयों आपको बिल्कुल एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे भाइयों आपका जो परसेंटेज है केवल यदि 75 प्लस है तो केवल आपका जो परसेंटेज कहां वैल्यू रखेगा, कॉलेज में एडमिशन लेने में।
और बाकी आपका कोई वैल्यू नहीं है। आजकल यदि आप 60 प्लस परसेंटेज बना के मान लीजिए आईआईटी के लिए 75 प्लस परसेंटेज इस टाइम पे लगता है तो कोई दिक्कत नहीं, हर बच्चा आईटीआई तो आईआईटी तो कर नहीं रहा। तो प्यारे भाइयों, मेरा सजेशन तो यही है कि जो 75 प्लस परसेंट वाले तो वो बिल्कुल ना करें, बिल्कुल पेपर देने को ना सोचें। इससे कई सारे लॉस हैं। पहली बात, आप यदि 75 परसेंटेज के हैं, अब आप एक महीने तैयारी करोगे, ठीक है, और तैयारी भी कैसे करोगे आपको पता है, यदि एक साल कैसे तैयारी करते आ रहे हो, एक साल आप एक महीने में क्या करोगे, एक महीने में। इसके बाद प्यारे भाइयों आपको कॉलेज के एडमिशन का टेंशन अलग, आपको यदि जिंदगी में कुछ करना है तो नई चीजें तैयारी करना शुरू कर दो अभी से, उस चीज से आप पीछे हो रहे हो, आपके दोस्त यार कुछ नए चीजों पर आगे अग्रसित हो रहे हैं, तो जो आपका फ्लो है प्यारे भाइयों वो बिगड़ जाता है। आप खुद अनुभव कीजिए कि विगत तीन महीनों या चार महीनों में हमने कितना पढ़ाई किया है और हमारा फ्लो क्या रहा है। पेपर होना था लेकिन पेपर नहीं हुआ और उस स्थिति में आपने कितना पढ़ा है, उस चीज को ध्यान में रखते हुए अपना डिसीजन लीजिए। और जो भी बच्चे ट्वेल्थ के बाद है ना, जिस एरिया के अंतर्गत यानी जिस क्षेत्र में वो एडमिशन लेना चाहते हैं, तो कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मैं कोशिश यही करूंगा कि कल से एक या दो वीडियो करियर गाइडेंस का आपके लिए लगभग लगभग प्यारे भाइयों हर फील्ड से रिलेटेड एक वीडियो लाऊं, ताकि आप लोगों को सब कुछ जानकारी मिल सके, जैसे D pharma, B pharma, B A, B com, B S C, B S C honours, इन सब के बारे में सोचता हूं कि आपको कम समय में ये वीडियो प्रोवाइड करा दूं, ताकि आप लोग बेहतर तरीके से उसका नॉलेज समझ सकें और जानकारी ले सकें और अपना एडमिशन लें। तो बस इस वीडियो का बनाने का मकसद यही था प्यारे भाइयों कि आप डीमोटिवेट मत हों। जिनका कम परसेंटेज आया है उनके पास एक बार मौका है, जिनका बहुत ही कम परसेंट आया और अपने आप में ये भरोसा है कि हमें इतना कर लेना चाहिए, हम इतना कर सकते हैं, तभी वो फॉर्म अप्लाई करेंगे। एक अगस्त से दस अगस्त तक डेट रहेगा। आप एमपी ऑनलाइन पर जाकर के स्कूल से थोड़ा संपर्क बना करके आप आवेदन कर सकते हैं, फिर आपका एग्जाम होगा। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें, ठीक है। थम्स अप तो बनता है प्यारे भाइयों, आप लोगों के लिए जो भी मैं हेल्प करता हूं तो आप एक लाइक कर दिया करें, थोड़ा सा मोटिवेशन हमें मिलता है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।